हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सब भी देखिए, बिहार में अभी सितंबर में ही STET का Exam हुआ था, फिर अब नया STET का Exam का नोटिफिकेशन आ गया है। Exam कैलेंडर जो बिहार बोर्ड जारी किया है उसमें जो STET का Exam का है वो फरवरी में लेने की बात है। यानी जो लोग अब देखिए फरवरी में होगा तो फिर अब देखिए पहले क्या लिखा है फिर उसके बाद हम बात करेंगे। देखिए लिखा हुआ है कि लिखा हुआ है कि यहाँ पर आप देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, तो लिखा है कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2024 प्रथम के परीक्षा आयोजन के संभावित तिथि 1/3/2024 से 24/3/2023 तक। यानी <clears throat> जो अब देखिए प्रथम का मतलब होता है नाइन टेंथ। अब STET भी दो पेपर होता है, एक पेपर होता है नाइन टेंथ के लिए और एक होता है इलेवन ट्वेल्थ के लिए। तो यहाँ पर लिखा है कि फरवरी में जो होगा आपका माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2024 प्रथम के जो परीक्षा आयोजन की संभावित तिथि है वो आपका 1/3/2024 से 20/3/2024 तक Exam date किया गया। यानी ऑनलाइन ही Exam होगा, एक दिन Exam होता तो आपका ऑफलाइन, इसे इससे पहले ऑनलाइन Exam हुआ था तो इस बार भी आपका ऑनलाइन ही Exam होगा, समझे। और इसका जो डेट है, Exam रिजल्ट जो देने का डेट है वो मई में रिजल्ट देने का यहाँ पर दिया है। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2024 प्रथम के परीक्षा फल का जो प्रकाशन होगा मई के 2024 में होगा, समझ गए। तो अब देखिए, अब थोड़ा शिक्षा विभाग में बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को आपको मिलेगा। पहले STET का Exam समझिए कि 19 के बाद 24 23 में हुआ था, यानी 5 साल बाद 11 में हुआ था तो 19 में हुआ था, तो यानी बहुत लंबा गैप था। अब लंबा गैप को क्या किया गया है, बहुत कम किया गया है, समझ गए। <clears throat> तो STET का जो Exam होने वाला है उसका डेट दे दिया गया है, समझे। हाँ, एक और चीज़ है कि इससे हमको नहीं लगता है कि जो न्यू सेशन में है उनको ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि देखिए STET में फाइनल मांगा जाता है, आपका रिजल्ट आपका आ जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ प्रोविजनल और मार्कशीट वगैरह अपलोड करना होता है। तो अब यहाँ मार्च तक तो हमको नहीं लगता है, सॉरी, कि आपका जो ये मार्च में जो Exam date दिया गया है कि इतना में क्या होगा कि रिजल्ट आ पाएगा। लेकिन चलिए अब देखिए डेट बढ़ भी सकता है, समझे। तो इसको थोड़ा आगे एक, एक दो महीना और आगे बढ़ाया जाता तो इसमें आपका 22-24 वाले सेशन वाले स्टूडेंट इसमें शामिल हो जाते, समझे, क्योंकि उनका रिजल्ट भी आ जाता। तो यूनिवर्सिटी सबका भी सेशन ठीक है, तो कम से कम मतलब एक दो महीना और होता, अप्रैल मई तक जाता तो रिजल्ट आ जाता, समझे। इस पर ही चलिए, इसमें थोड़ा डेट बढ़ भी जाता है, तो 22-24 वाले जो 22-24 सेशन से बीएड कर रहे होंगे तो उनको क्या हो जाएगा कि बहुत फ़ायदा हो जाएगा। तो ये चीज़ है। तो चलिए डेट दे दिया गया है, यानी कि निश्चित है कि आपका मार्च अप्रैल तक आपका STET का नोटिफिकेशन आ जाएगा। Thank you.